वॉशरूम जाने के लिए हम यही फिंगर क्यों खड़ी करते हैं? इंडियन टीम में खेलने से पहले सचिन तेंदुलकर ने पाकिस्तान की टीम में क्यों खेला? और एक ऐसी प्रॉब्लम जिसमें बालों की जगह नाखून निकलते हैं। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए वीडियो को अंत तक और ज़रूर से देखना। फैक्ट नंबर वन, दोस्तों आपने आसमान में क्लाउड्स को देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी रेनबो क्लाउड्स को देखा है? देखो रेनबो क्लाउड्स कुछ इस तरह दिखाई देते हैं। दोस्तों ये जो रेनबो है यह असल में एक क्लाउड ही है और ये सारा कमाल सूरज की रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन का कमाल है। फैक्ट नंबर टू, आपको पता है साइकोसिस इस दुनिया का सबसे भयंकर मेंटल डिसऑर्डर में से एक है। साइकोसिस जिनको होता है ना, उन्हें रियलिटी से डिस्कनेक्शन फील होता है, मतलब उन्हें ऐसा लगता है रियलिटी रियल नहीं है। अगर आप उनके एक्सपीरियंस को पढ़ोगे तो आपको कुछ ऐसी बातें मिल जाएंगी, जैसा कि आप इस फोटो को देखो, ऐसा दिखाई देता है उन्हें कुछ, लिटरली दीवार पे उनको लेटर्स दिखते हैं, मतलब बचपन में वो एबीसीडी सीखे होंगे ना, जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हो। और इस इमेज में आप कोने में एक क्रीचर को देख रहे होंगे, तो उन्हें कुछ इस तरह के क्रीचर्स भी दिखने लगते हैं। बाप रे, क्या मेंटल डिसऑर्डर है। फैक्ट नंबर थ्री, ये एक इल्यूजन है और इसे देखो और आपके फोन को ऊपर नीचे करते हुए इस इल्यूजन को देखो और आपको इस इल्यूजन में आंखें दिखने लगेंगी। और आप जब फोन को एक जगह पर रोक दोगे तब आपको आंख नहीं दिखाई देगा। क्या आपको पता है कि ऐसा कैसे होता है? तो जानिए, हमारा ब्रेन मिसिंग थिंग को खुद ब खुद क्रिएट कर देता है। जैसा कि आपने आंखें तो देखी होंगी, तो इसलिए हमारा ब्रेन आंखों को खुद ब खुद क्रिएट कर देता है और हमें वो आंखें इसलिए दिखाई देती हैं क्योंकि हमारी आंखें ब्रेन की मदद से ही देख पाती हैं। Fact number four, Sachin Tendulkar ने इंडिया की तरफ खेलने से पहले पाकिस्तान की तरफ खेल चुके हैं। 1987 में हुए एक एग्जीबिशन मैच में सचिन तेंदुलकर ने पाकिस्तान की तरफ सब्स्टिट्यूट फील्डर के तौर पर फील्डिंग की थी और तब सचिन तेंदुलकर तेरह साल के थे और उन्होंने तब कपिल देव का कैच भी पकड़ा था। ये सब कुछ सचिन तेंदुलकर ने एक इंटरव्यू में बताया था। फैक्ट नंबर फाइव, हम वॉशरूम जाने के लिए पिंकी फिंगर को ही क्यों उठाते हैं? मतलब हम वॉशरूम जाने के लिए यही एक्शन क्यों करते हैं? दोस्तों कहा जाता है कि सभी उंगलियों का कुछ ना कुछ तो मतलब होता है और इसी तरह पिंकी फिंगर का मतलब होता है जल, और इसीलिए जब हमें वॉशरूम जाना होता है तब हम पिंकी फिंगर को उठाते हैं क्योंकि इसका मतलब है वॉशरूम। फैक्ट नंबर सिक्स, दोस्तों केराटिन की मदद से ही हमारा हेयर्स बनते हैं और एक महिला है जिनके हेयर्स की जगह नाखून ही नाखून है, मतलब कि जहाँ हेयर्स होते हैं वहाँ पर भी नेल्स ग्रो होने लगते हैं। दोस्तों दरअसल इनकी बॉडी में एक्स एक्स केराटिन है और इसीलिए इनकी हेयर्स की जगह कड़ा कड़ा नाखून ग्रो हो रहा है, मतलब कि जहाँ पर हेयर्स होने चाहिए वहाँ पर भी नाखून। दोस्तों आपका नाम क्या है कमेंट करके जरूर बताना, आज मैं सबका नाम जानने वाला हूँ। और दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पे कर लेना।